आईपिल 2023 की शुरुआत से पहले ही मुंबई इडियस के लिए दुख की खबरे आने शुरू हो चुकी है मुंबई के कई खिलाडी तो पहले ही आईपिल 2023 से बार हो चुके थे और अब एक और अबडेट आ चुकी है सुरी कुमार यादव को लेकर दोस्तो बताएंगे आपको इस खबर की पूरी जानकारी लेकिन उससे पहले अगर आप भी मानते हो कि मुंबई इडियस आईपिल के सबसे बहतरीन टीम है तो इस वीडियो को लाइक कर हमारे चैनल को ज़रू सब्सक्राइब कर ले दोस्तो आईपिल 2023 को शुरू होने में स्थोड़ा ही वक्त बाकी है और आईपिल 2023 को लेकर सबी टीमें तैयारियों में जोरो शोरों से लग चुकी है आपको पता दे कि अब मुंबई इडियस के उपर दुकों का पहार तूट चुका है मुंबई का एकोर खिलारी आईपिल से बार हो चुका है आपको पता दे कि मुंबई के टीम के लिए जस्परिद मॉमरा और जाहीर इचर्सन जैसे गातक गेंदबास तो पहले आईपिल 2023 से बार हो चुके थे और अब मुंबई के लिए सबसे बड़ी समश्या बन गई है सुर्यकुमार यादव की फोर्म जी हाँ दोस्तो हाल ही में उस्टेलिया के विरूद होई तीन मैचों की ओडियाई श्रिंकला में सुर्यकुमार यादव ने लगा तर तीन मैचों में जीरो प्राउट होकर एक सर्मनाग रिकोर्ड अपने नाम किया सुर्यकुमार यादव तीन मैचीज में सिर्फ तीन ही गेंद खेल पाए और तीनों ही वार सुर्य कुमार यादव बिना खाता खोले पविलेन के और चलते बने दोस्तों सुर्य कुमार यादव दुनिया के सबसे बैतरिन T20 याई बनने वाजों में से एक है लेकिन सुर्य कुमार यादव इस वक्ते बुरी फॉर्म से जूज रहे है दोस्तों ऐसे मैं अगर सुर्य कुमारी आदव कबल आई पेल में नहीं बोलता है तो मुंबई एडियास की टीम के लिए इस आई पेल में मुकाबला जीतना कफी कटिन होने वाला है